बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Hoodie Hijab, या फिर आप इसे Butterfly hijab भी कह सकते हैं। बहुत पहले मेरे पास ये रिक्वेस्ट आई थी तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। इस Hijab को बनाने के लिए हमें एक नोज़ पीस की और एक दुपट्टे की ज़रूरत होती है। इस नोज़ पीस को बनाना मैंने सिखाया है, इसकी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है। बीच में से मैंने इसे ज्वाइन किया था लेकिन बाद में मैंने इसे खोल दिया है। आपके पास अगर रेडीमेड इस तरीके की नोज़ पीस है तो भी इसमें चल जाएगी, और नहीं है तो मैं आपको दोबारा से इसे बनाना सिखाऊंगी। और इसी के साथ में हमें एक दुपट्टे की ज़रूरत होगी। अक्सर हम जो है दुपट्टा जो ओढ़ते हैं, हमारे पास दो तीन दुपट्टे जो है Abaya के एक्स्ट्रा रह जाते हैं, उससे भी आप बना सकते हैं, या अगर आपको कलरफुल बनाना है तो भी आप बना सकते हैं। तो इसमें सिर्फ आपको डेढ़ मीटर दुपट्टे की ज़रूरत है। अगर आप टोटल दो मीटर से ज़्यादा दुपट्टा लेंगे तो आपकी नोज़ पीस और दुपट्टा दोनों रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने देखिए छोटा सा पीस कट किया है नोज़ पीस का और दुपट्टे का, जिसके अंदर मैं आपको सिखाऊंगी, क्योंकि मैंने बड़ी नोज़ पीस बना के पहले ही बता चुकी हूँ, तो मैं दोबारा से रिपीट कर रही हूँ। तो यहाँ पे आपको नोज़ पीस पहले से कट कर लेनी है। देखिए मैंने यहाँ पे छोटी सी कट की है और इसका जो मेजरमेंट है वो मैं बड़ों के साइज़ का बताऊँगी, तो आप लोग जो है इसमें सीख सकते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे दो पीस कट किया है मैंने, एक छोटी और एक बड़ी, क्योंकि हम यहाँ पे जो है वो डबल वाली नोज़ पीस बनाएंगे। तो इसमें सबसे पहले आपको जो है नोज़ पीस की लेंथ लेनी होती है। तो जो हमारे यहाँ पे रेडी लेंथ है वो हम लेंगे, और इसे भी आप अपने हिसाब से लंबी या फिर थोड़ी छोटी भी कर सकते हैं। तो इसकी जो लेंथ है वो सेवनटीन इंच है। फर्स्ट लेयर हमारी सेवनटीन इंच रहेगी और सेकंड लेयर हम इसकी जो है वो फोर्टीन इंच तक रखेंगे। तो यहाँ पे हम डबल लेयर बना रहे हैं। अगर आपको सिंगल में बनाना है और सिंगल आपके पास नोज़ पीस है तो उससे भी आप बना सकते हैं। तो पहली वाली जो है आपको सेवनटीन इंच पे कट करनी है। यहाँ पे मैंने देखिए बड़ी वाली कट की है। उसके बाद सेकेंड वाली लेयर हम कट करेंगे जो कि इससे थोड़ी छोटी होगी। तो यहाँ पे जो इसकी लेंथ रहेगी वो हम फोर्टीन इंच तक रखेंगे। तो इस तरीके से आपको दो पीस कट कर लेना है और जो इसकी चौड़ाई रहेगी वो जो है हमारी ये नोज़ पीस इस हिसाब से हम ले रहे हैं। तो यहाँ पे फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच है। अगर आपको इसे थोड़ी कम करनी तो आप थर्टीन इंच भी ले सकते हैं इसके अंदर। तो चौड़ाई भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो चौड़ाई जो है वो दोनों की सेम रहेगी। तो यहाँ पे हम चौड़ाई जो है फोर्टीन पॉइंट फाइव इंच ही लेंगे और लंबाई हमने सेवनटीन और फोर्टीन इंच रखी है। तो देखिए दोनों की चौड़ाई जो है वो सेम रहेगी। तो यहाँ पे दो पीस हमें एक जैसी कट करनी है। इसे आप चाहें तो राउंड शेप दें, चाहे तो स्क्वायर में बनाएं, वो आपके ऊपर है, लेकिन राउंड जो है वो ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देती है। तो इसे हम अभी शेप देंगे। तो यहाँ पे पहले हम बराबर पे रख देंगे और फिर दोबारा से इसे हम फोल्ड करेंगे। तो देखिए इस तरीके से फोल्ड करके हम मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पे हल्का सा हमें राउंड शेप दे देना है। तो बस इसकी Cutting हम इस तरीके से करेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे कट कर दिया है। तो ये नीचे वाला हिस्सा हमारा हो गया है जो कि सेम शेप में कट हो गया है। अब ये जो दो हिस्से हैं ये एक साथ में हम ऊपर से मिलाएंगे, यानी हमें यहाँ इस तरीके से हमारी नोज़ पीस को कट करके रखना है। और इस हिस्से को आप चाहें तो इस तरह बारीक से मोड़ के सिलाई भी लगा सकते हैं, आप चाहें तो सैटन रिबन भी फोल्ड करके लगा सकते हैं, या फिर अगर आपके पास पाइपिंग है तो वो भी लगा सकते हैं।
और लेस है तो आप वो भी लगा सकते हैं। तो जो भी आपको पसंद हो उस तरीके से। उसके बाद में हमें ये बेल्ट कट करना है। तो बेल्ट की पहले हम लंबाई ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसे मेज़र करेंगे। ये जो लंबाई है टोटल 17 इंच है और चौड़ाई इसकी जो है वो 2.5 इंच है। तो इसके हिसाब से ही हम fabric को कट करेंगे। तो पहले देखिए यहाँ पे हम लंबाई ले लेंगे। तो हमारी लंबाई जो है 17 इंच है। तो लंबाई में हम एक इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि सिलाई में अंदर की तरफ चला जाएगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक हमारी 17 इंच रेडी रहेगी, तो हम 18 ले लेंगे और हमारी जो ये चौड़ाई है वो हम 3 इंच लेंगे क्योंकि इसमें भी हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा बढ़ा लिया है सिलाई के लिए। देखिए ये हमारी जो बेल्ट है वो ऊपर रहेगी। इसके बाद में हमें स्ट्रिप की ज़रूरत होगी जो कि हम टाई करने के लिए यूज़ करते हैं। तो आप जो है ये अपने हिसाब से, अपने साइज़ के हिसाब से आप बना सकते हैं जैसा आपको चाहिए टाई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने दो स्ट्रिप कट कर ली है जो कि बाद में हम इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे और ये जो हम बेल्ट बनाएंगे इसके अंदर हम अटैच कर देंगे। तो दोनों स्ट्रिप को हम इस तरीके से साइड साइड में अटैच करेंगे सिलाई करके और उसके बाद में हमारी जो ये नोज़ पीस है वो रेडी हो जाएगी। तो नोज़ पीस के इस हिस्से को आप चाहें तो डायरेक्ट पीको भी करा सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो है वो ब्लैक कलर की बारीक लेस ली है, तो मैं यहाँ पे फोल्ड नहीं करूँगी, डायरेक्ट ही इस लेस को हम यहाँ पे रखते हुए सिलाई लगा देंगे। तो इस तरीके से हम जो है हमारी नोज़ पीस को रेडी करेंगे। अगर आपको बिल्कुल रेडीमेड जो नोज़ पीस आती है उस तरीके से बनाना है तो आप एक इंच चौड़ी जो है वो सैटन रिबन लीजिए, उसको बीच में से आप हाफ फोल्ड करके इसके बिल्कुल इसके साइड में आप लगा के एक सिलाई लगा दीजिए तो आपकी जो सैटन रिबन है बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिखाई देगी नोज़ पीस के ऊपर। तो वैसे भी आप बना सकते हैं। तो इसे बस हम एक सिलाई से ही लगा के कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे जो है मैं आपको छोटी सी नोज़ पीस बना के बता रही हूँ, लेकिन मैंने बड़ी नोज़ पीस जो है वो बना के बताई है। मेरे चैनल पे वो वीडियो अपलोड है, मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, तो आप लोग एक बार ज़रूर एक बार चेक करिएगा। एक हिस्से पे हमने यहाँ पे लेस को लगा दिया है। तो ये देखिए मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ पे हमने इसे लगाया है और सेम यहाँ पे मैंने दूसरी पीस पर भी लेस को लगा दिया है। अब हम इसे यहाँ पे एक के ऊपर एक रखेंगे और ये हिस्सा जो है छोटा बड़ा इस तरीके से दिखाई देगा। तो इसे हम पहले बराबर करेंगे इस तरीके से और उसके बाद में हम इसे हाफ फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे हाफ फोल्ड करने के बाद में इसके सेंटर पे हमें जो है मार्क कर देना है और यहाँ पे हल्की सी गोलाई हम देंगे, यानी हाफ इंच तक हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे, जो कि हमारे आंखों के नीचे ये वाला हिस्सा रहता है। देखिए यहाँ पे मैं आपको मेजर करके बता देती हूँ। ये हिस्सा जो है आप अपनी आंखों के हिसाब से ही लीजिए। इस हिस्से को अगर आप ज़्यादा छोटा करेंगे तो ये जो हम नोज़ पीस लगाएंगे वो आंखों में ऐसा फंसेगी, तो थोड़ी सी आप इसे बड़ा ही रखिए। तो मैंने यहाँ पे देखिए साढ़े तीन इंच तक इसे रखा है। तो यहाँ पे साढ़े तीन इंच हमें मार्क करना है। तो जो आपकी नोज़ पीस होगी उसके अंदर आपको साढ़े तीन इंच मार्क करना है, यानी खोलने के बाद वो सेवन इंच तक रहेगा।
तो देखिए इसे दोबारा से मैं बता देती हूँ। इसे इस तरीके से हम करेंगे, इसे फोल्ड करेंगे और इसका सेंटर मार्क करेंगे। उसके बाद में यहाँ पे हम साढ़े तीन इंच तक मार्क करेंगे और यहाँ पे जो इसकी गोलाई देंगे वो हम गहराई में हाफ इंच तक ही रखेंगे और हल्का सा यहाँ पे गहराई देने के बाद में इसकी हम Cutting कर देंगे। तो ऐसा हम इसलिए करते हैं ताकि ये जो नीचे वाला हिस्सा रहे हमारे आंखों के नीचे का वो बार-बार ऊपर की तरफ नहीं आए। तो यहाँ पे हमने हल्का सा शेप दे दिया है। अब इसे हमें जॉइंट करना है, लेकिन जॉइंट करने के लिए हमें जो है इसे पलटना होगा, यानी उल्टा करके एक पीस को हम उल्टा करेंगे और एक पीस को हम सीधा ही रखेंगे और इस तरीके से रख के हम इसे जॉइंट करेंगे। तो यहाँ पे हम सिलाई लगा देंगे, उसके बाद में इसे पलट देंगे। तो यहाँ पे मैंने सिलाई लगा दी है। अब हल्का हल्का यहाँ पे हम कट लगा देंगे क्योंकि यहाँ पे हमने गहराई दी थी थोड़ी सी। अब इसे हम टर्न करेंगे और इसे बराबर कर लेंगे और इतना करने के बाद दोबारा से हम उसी के ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे ताकि ये दोनों जो हमारी नोज़ पीस है वो एक साथ में अच्छी तरीके से बैठ जाए। तो यहाँ पर भी देखिए मैंने सिलाई लगा दी है। अब इसका जो हम बेल्ट बनाएंगे वो मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से हमें बेल्ट को जो है इसके साथ में अटैच करना है। तो उसके लिए हम ये हिस्सा लेंगे जो हमने बेल्ट के लिए Cutting किया था। इसमें हम इस तरीके से इसे हाफ फोल्ड करेंगे और बीच का जो सेंटर रहेगा वो मार्क कर लेंगे। तो यहाँ पे ये जो बीच वाला हिस्सा है यहीं से हमें निशान लगाना है और इसे भी हम हाफ करेंगे। और ये जो हमने साढ़े तीन इंच पे निशान लगाया था स्टार्टिंग में, देखिए जहाँ फोल्डिंग है वहाँ से, यहाँ पर भी सेम ऐसे ही जहाँ फोल्डिंग रहेगी वहीं से हम साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे बीच वाले हिस्से से। देखिए यहाँ पे इसे बराबर पे हम रख देंगे इस तरीके से और जितना हमने गहराई दी थी नीचे साढ़े तीन इंच पे, यहीं पे सेम निशान लगा के हम बीच वाले हिस्से को सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे हमने मार्किंग कर दी है इस तरीके से। देखिए ये अंदर चला जाएगा कपड़ा, उसे हम पलट के सिलाई करेंगे और फिर दोनों हिस्से को हम इसके अंदर डाल देंगे। तो ये बीच वाले हिस्से को आपको सिलाई लगानी है, उसके बाद में इसे पलट देना है। तो यहाँ पे मैंने सिलाई कर दी है। इसे मैं आपको सिर्फ पलट के दिखा देती हूँ। दोबारा से हम इसे टर्न करेंगे जब हम इसके अंदर स्ट्रिप को भी डाल देंगे। तो देखिए ये बीच वाला हिस्सा मैंने सिलाई लगा दिया है इस तरीके से। और जो इसका साइड वाला हिस्सा है यहाँ पे हमें स्ट्रिप को डालना है, उसके बाद में हम इसे जो है वो सिल देंगे। तो यहाँ पे पहले हम स्ट्रिप को रेडी कर देंगे। तो स्ट्रिप को हमने दो तीन बार जो है इस तरीके से फोल्ड किया है और यहाँ पे एक सिलाई लगा के हम यहाँ पे स्ट्रिप को रेडी करेंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट भी एक सिलाई लगा के इसे पलट सकते हैं। तो इस तरीके की भी आप स्ट्रिप बना सकते हैं, जो भी आपको आसान लगे उस तरीके की स्ट्रिप आप रेडी कर सकते हैं।
दोनों स्ट्रिप जो है हमारी रेडी हो चुकी है। अब जो हमने बेल्ट बनाया था उस बेल्ट के अंदर इस स्ट्रिप को हमें डालना है। तो देखिए यहाँ पे मैं निशान लगा के दिखाती हूँ। ये हिस्सा हमारा सिलाई का था और ये हिस्सा जो रहेगा इसे हम साइड वाला जो बंद करेंगे, यहाँ पर भी हमें सिलाई लगानी है। देखिए इस हिस्से पर भी हमें सिलाई लगानी है और जो ये साइड वाला हिस्सा है यहाँ पर भी सिलाई लगानी है। ये मैंने शौक से बताया ताकि आपको समझ में आ जाए कहाँ कहाँ हमें सिलाई लगानी है एक साथ में। और जब हम सिलाई लगाएंगे तो इसे हम यहाँ पे अंदर की तरफ डाल देंगे इस हिस्से को। और इस स्ट्रिप को देखिए मैंने दोबारा से पलट दिया, मैंने आपको दिखाया नहीं क्योंकि मैं जो है वो रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो मैंने दोबारा से इसे टर्न कर दिया है, यानी जो हमने सिलाई लगाया था सेम वही हिस्सा है सामने। अब स्ट्रिप को अंदर डाल के हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। दूसरी तरफ भी हम स्ट्रिप डाल के इसी तरीके से सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पे दोनों स्ट्रिप को अंदर की तरफ डाल दिया है। अब हम जो है इसे पलट देंगे। तो देखिए पलटने के बाद में किस तरह ये दिखाई देती है। तो यहाँ पे हमारी स्ट्रिप जो है वो रेडी है और यहाँ पे साइड साइड में खुला हुआ हिस्सा है जो कि हम इस नोज़ पीस को अंदर की तरफ डालेंगे। इस हिस्से को हम थोड़ा थोड़ा सा अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और हमारे जो नोज़ पीस है वो हिस्सा हम इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे हम पहले पिन लगा देंगे बिल्कुल बराबर करते हुए। और इसमें जो है ख़ासकर आपको ध्यान देना है जो ये आँख वाला हिस्सा है, इसे मैं दोबारा आपको बता रही हूँ, ये हिस्सा कम नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए इतना हिस्सा आपको खोलना है जिसमें आपकी जो ये आँखें हैं वो सही से जो है वो दिखाई दें, यानी यहाँ पे थोड़ा सा कॉर्नर की तरफ आपको ज़्यादा रखना है, वरना अगर आप ये छोटा रखेंगे तो बार बार ये आंखों के अंदर ये पट्टी जो है वो चली जाती है और फिर आप सोचते हैं कि हमारी नोज़ पीस ऐसी कैसे हो गई है। तो यहाँ पे ये हिस्सा खासकर आपको ध्यान देना है। तो हमने जो है बेल्ट में देखिए नोज़ पीस को लगा दिया है और हमारी नोज़ पीस जो है वो यहाँ पे बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। तो हमारी नोज़ पीस तैयार है, दो लेयर हमने इसके अंदर बनाई है। अब हम दुपट्टा लेंगे। तो ये मैंने देखिए एक दुपट्टा छोटा सा लिया है, कट किया है। आपको डेढ़ मीटर तक का दुपट्टा लेना है और कपड़े की जो विध रहेगी वो जैसे दुपट्टे में नॉर्मल रहती है उतनी पूरी आपको ले लेनी है। और दुपट्टे को देखिए किस तरीके से मेजर करना मैं आपको सिखा देती हूँ। तो मैं डॉल के ऊपर ही आपको दोबारा बताऊंगी कि आपको जो है दुपट्टे को जो है चौड़ाई में पीछे की तरफ कितना लेना है या फिर आगे की तरफ आपको कितना रखना है। तो इसकी लंबाई भी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो समझ लीजिए कि आपको दुपट्टा बनाना है तो दुपट्टे को आपको जो है देखिए इस तरह अपने सर पे रखना है। लंबाई में हम इसे ऐसे रखेंगे और जो इसका पना होगा यानी जो इसकी विध होगी वो पीछे की तरफ होगी। तो देखिए यहाँ पे इसकी जो ये विध है वो पीछे की तरफ रहती है। तो ये लंबाई आपको अपने हिसाब से लेना है क्योंकि हमें यहीं पे शेप देना है। अगर आप ज़्यादा लंबाई से रखेंगे तो ये वी शेप में पीछे की तरफ ज़्यादा लंबा रहेगा और यहाँ से आपको लेंथ अपने हिसाब से रखनी है। ज़्यादा लंबा आगे की तरफ रखना है तो आपको डेढ़ मीटर से थोड़ा सा ज़्यादा रखना होगा। तो हम दुपट्टे को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया है। यहाँ पे देखिए आपको ओपन रखना है, ओपन वाले हिस्से की तरफ से हम शेप देना स्टार्ट करेंगे और जहाँ पे दुपट्टा हमने फोल्डिंग किया है वहाँ पे हम इस तरीके से मार्क करेंगे। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वी शेप में मार्क करना है, एकदम राउंड हम नहीं करेंगे। और ये जो बंद वाला हिस्सा है हमारे दुपट्टे का, अगर आपको जो है और ज़्यादा लंबा चाहिए तो आप ज़्यादा पन्ने का लीजिए कपड़ा। तो इस तरीके से हम मार्किंग करके इसके अंदर Cutting कर देंगे। देखिए ये हमारी Cutting हो गई दुपट्टे की। अब इसके अंदर हमें सिलाई लगानी है। तो सेम इसमें भी अगर आप जो है नोज़ पीस में जो सैटिन रिबन यूज़ कर रहे हैं सेम आप दुपट्टे में भी यूज़ कर सकते हैं या सेम लेस आप इसके अंदर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आपको Simple सिलाई करके ही बताऊँगी। तो यहाँ पे हम सबसे पहले जो है डबल फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगा के हमारे दुपट्टे को रेडी कर लेते हैं। तो ये Hijab भी आप बहुत जल्दी बना सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखता है पहनने के बाद में और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल भी रहता है। तो यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है और दुपट्टा देखिए हमारा रेडी हो चुका है। अब इसमें जो मेन चीज़ है वो आपको ये देखना है कि इस दुपट्टे को अटैच कैसे करना है। तो आप वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा। तो यहाँ पे देखिए दुपट्टे को दोबारा से हमने फोल्ड किया है और इसका जो सेंटर पॉइंट है वो हमें मार्क करना है। तो यहाँ पे हम सेंटर पे निशान लगा देंगे। यहीं से हमें हमारे दुपट्टे को ज्वाइंट करना है और हमारा जो ये बेल्ट रहेगा उसी की चौड़ाई के हिसाब से हम यहाँ पे जो है दुपट्टे को ज्वाइंट करेंगे। इसका भी सेंटर पॉइंट हम ले लेते हैं। तो दुपट्टे का सेंटर पॉइंट और हमारी नोज़ पीस के बेल्ट का सेंटर पॉइंट बिल्कुल यहाँ पे सामने रहना चाहिए। और हमारे जो ये आंखों वाला हिस्सा था उसके नीचे हम कम से कम एक इंच तक एक्स्ट्रा हमारे दुपट्टे को रखेंगे। और यहाँ से आपको जो है मेजर करना है, यानी ये जो चौड़ाई हमारी रहेगी दुपट्टे की नोज़ पीस के ऊपर वो कम से कम चार इंच तक होनी चाहिए। देखिए इस तरीके से मैं आपको बताती हूँ। आपको दुपट्टे को इस तरह रखना है, उसके ऊपर से रखेंगे हम। और जो है ये हिस्सा जो है लंबाई का हमारी आंखों का साथ रखा है मैंने, आप चाहे तो आठ भी रख सकते हैं, जैसा आपको कंफर्टेबल फील हो। और उसके बाद में आपको ये चौड़ाई रखनी है, ये हिस्सा जो रखना है वो कम से कम चार इंच आपको चौड़ा रखना है। और यहाँ पे हमें दुपट्टे को पूरी सिलाई लगा के स्टिच नहीं करना, बस यहाँ पे थोड़ी सी सिलाई और यहाँ पे थोड़ी सी सिलाई, दोनों जगह पे हम बस एक टाके की तरह सिलाई लगाएंगे। तो देखिए यहाँ पे जहाँ पे हमने निशान लगाया है यहीं पे हमने डबल सिलाई लगा दी है और सेम यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। तो हमें बीच के हिस्से को जो है वो छोड़ देना है, बीच में बिल्कुल भी हम सिलाई नहीं लगाएंगे।
तो यहाँ पे हमारा जो है Hijab बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसे मैं आपको बताती हूँ किस तरीके से पहनना है। तो डॉल को मैं आपको यहाँ पे पहना के बताती हूँ। जब आप इसे पहने तो आप जो है सर पे इनर कैप भी बांध लें अपनी, या फिर आप हल्का सा जो है वो दुपट्टा भी ले सकते हैं, क्योंकि ये दुपट्टा सिंगल पे रहता है तो इससे जो है वो सर दिखाई देता है। अगर आपका दुपट्टा थोड़ा सा मोटा है तो फिर कोई इशू नहीं है। और यहाँ पे देखिए बीच वाला हिस्सा खुला रहता है, मैं आपको इसे क्लियर दिखा देती हूँ किस तरीके से ये दिखाई देता है। ये कपड़ा पतला है तो आप देख सकते हैं, इसलिए मैंने कहा कि इसके अंदर अगर आप Hijab कैप पहनते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे मैंने जो है डॉल को भी Hijab कैप पहनाया है, तो आप देख सकते हैं अब अंदर वाला हिस्सा दिखाई नहीं दे रहा है और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा है। और ये डबल वाली नोज़ पीस है, तो आप जो है अपने साइज़ की इसे एक बार ज़रूर बना के ट्राई करिएगा। और ये दुपट्टे की लेंथ देखिए आप अपने हिसाब से ही रखिए, आपको जितना लंबा रखना है या गोलाई देनी है तो उस हिसाब से आप गोलाई दे सकते हैं और पीछे की लेंथ भी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और ये जो Abaya मैंने पहनाया है इसकी वीडियो भी मेरे चैनल पर अपलोड है, तो आप लोग ज़रूर देखिएगा। और इसे देखिए आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। पहनना हो अगर आपको Butterfly स्टाइल में तो यहाँ पे आपको एक प्रेस बटन लगानी है। इस तरीके से आप यहाँ पे बटन लगा के इसे बंद कर सकते हैं, और अगर नहीं तो आप जो है इस तरीके से टाई कर सकते हैं। तो आपको बस दो गांठ इसके अंदर इस तरीके से लगानी है और फिर इसे पलट देना है। देखिए यहाँ पे मैंने इसे टाई किया है, इसे हमने यहाँ पे टर्न कर दिया पीछे की तरफ, और फिर ये पीछे से आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। तो हमारा जो ये Hijab है आप इस तरीके से भी पहन सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको जो है आज की वीडियो में कोई ऐसी बात जो आपको समझ में नहीं आई है तो आप मुझे जो है कमेंट करके पूछ सकते हैं। और किसी को अगर मुझसे बात करनी है या फिर कमेंट करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर फेसबुक पे जो है चैट कर सकते हैं। और आप लोग मेरे इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज को ज़रूर फॉलो करिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और थ्री लेयर Abaya की वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप लोग एक बार ज़रूर देखिएगा। और आपको अगर जो है Abaya की वीडियो समझ में नहीं आ रही है, जो मैंने छोटे से fabric में बना के बताया, लेकिन मैंने मेजरमेंट जो है वो बड़ों का सिखाया है, तो आप लोग जो है वीडियो को स्लो मोशन में देखिए, एक बार नहीं दो से तीन बार देखिए, आप लोगों को ज़रूर इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा। फिर भी नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए दुआ में याद रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।